हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग भारत के यवन राज शक एवं कुषाण के जितने भी प्रश्न कल रह गए थे उन सभी प्रश्नों को आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा चैनल bihar gk tricks सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, भारतीय कला का वह कौन सा यह स्कूल नहीं अस्थूल होगा? क्या होगा? अस्थूल। तो भारतीय कला का वह कौन सा अस्थूल है जो ग्रेको रोमन बौद्ध आर्ट के नाम से भी जाना जाता है? तो कौन जाना जाता? तो इसका उत्तर है गंधार। भारतीय कला का गंधार अस्थूल जो ग्रीक रोमन बौद्ध आर्ट नाम से भी जाना जाता है। गंधार कला एवं मथुरा कला का विकास कुषाण काल में हुआ था। कब हुआ था? कुषाण काल में। मथुरा कला में ही सर्वप्रथम महात्मा बुद्ध की मूर्ति बननी प्रारंभ हुई थी। तो आप लोग याद रखेंगे, महात्मा बुद्ध की मूर्ति का बनना किस कला में प्रारंभ हुआ था? तो इसका उत्तर है मथुरा कला में। मथुरा कला पूरी तरह से स्वदेशी कला है। मथुरा कला में महात्मा बुद्ध की जो भी मूर्ति बनी उसमें लाल रंग के पत्थर का प्रयोग किया गया था। तो यह भी आप लोग याद रखेंगे कि मथुरा कला में जो भी मूर्ति बनी उसमें किस रंग के पत्थर का प्रयोग किया गया? तो लाल रंग के पत्थरों का। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना किसके अभिलेख में मिलता है? तो किसके अभिलेख में? तो इसका उत्तर है काठियावाड़ के रुद्रदामन अभिलेख में। किसमें? काठियावाड़ के रुद्रदामन अभिलेख में। रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख गुजरात जिले में गिरनार पर्वत पर प्राप्त हुआ है। कहाँ प्राप्त हुआ? तो गुजरात जिले के गिरनार पर्वत पर, सॉरी पर्वत पर ब्राह्मणी लिपि में उत्कीर्ण संस्कृत भाषा का यह अभिलेख अब तक का प्राप्त संस्कृत अभिलेख में सबसे प्राचीन अर्थात पुराना है। इस अभिलेख में संस्कृत काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना प्राप्त होता है। अब अगला प्रश्न है, किस अभिलेख में रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियां वर्णित हैं? तो किस अभिलेख में? तो इसका उत्तर है जूनागढ़ अभिलेख में। गुजरात के जूनागढ़ से रुद्रदामन का एक अभिलेख प्राप्त हुआ है। यह जिस शिला पर अर्थात जिस पत्थर पर उत्कीर्ण है उसी पर अशोक के चौदह प्रज्ञापनों की एक प्रति स्कंदगुप्त के दो लेख भी खुदे हुए हैं। यह विशुद्ध अर्थात पूरी तरह से संस्कृत भाषा तथा ब्राह्मणी लिपि में लिखा गया है। इसमें रुद्रदामन की वंशावली, विजयों, शासन, व्यक्तित्व आदि पर सुंदर प्रकाश डाला गया है। इस अभिलेख का मुख्य उद्देश्य सुदर्शन झील के बाग के पुनर्निर्माण का विवरण सुरक्षित रखना था। इस प्रकार विकल्प ए सही उत्तर है। अब अगला प्रश्न है, बिना बेगार के किसने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार कराया? तो किसने? तो इसका उत्तर है डी, रुद्रदामन प्रथम ने। किसने? रुद्रदामन प्रथम ने। शक वंश का सबसे प्रसिद्ध शासक रुद्रदामन प्रथम था, जिसने गुजरात, मालवा, कच्छ, सिंध तथा कोकण पर शासन किया था। जूनागढ़ अभिलेख से पता चलता है कि 170 ईस्वी में रुद्रदामन ने गिरनार के निकट सुदर्शन झील की मरम्मत बिना बेगार के अर्थात बिना कोई कर लिए करवाई थी, जो कि मौर्य वंश के शासक चंद्रगुप्त मौर्य के आदेश पर बनवाई गई थी। अब अगला प्रश्न है, उत्तरी तथा उत्तरी पश्चिमी भारत में सर्वाधिक संख्या में तांबे के सिक्के को जारी किया था किसने? तो इसका उत्तर है कुषाणों ने। उत्तर पश्चिम भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन इंडो ग्रीक राजाओं ने करवाया था, जबकि इन्हें नियमित एवं पूर्ण रूप से प्रचलित करवाने का श्रेय कुषाण शासकों को जाता है। कुषाण शासकों ने स्वर्ण एवं ताम्र दोनों ही प्रकार के सिक्कों को व्यापक पैमाने पर प्रचलित किया था। अब अगला प्रश्न है, प्राचीन भारत में निम्न में से किस एक ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाए? तो किसने? तो इसका उत्तर है कुषाण शासकों ने। अब अगला प्रश्न है, बुद्ध का किसके सिक्कों पर अंकन हुआ है? तो किसके सिक्कों पर? तो इसका उत्तर है कनिष्क के सिक्कों पर। कुषाण शासक कनिष्क के सिक्कों पर बुद्ध का अंकन मिलता है। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शासक को सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने का श्रेय दिया जाता है? तो किसे? तो इसका उत्तर है बी, वीम कदफिसेस को। किसे? वीम कदफिसेस। भारत में यद्यपि स्वर्ण सिक्कों को सर्वप्रथम हिंद यवन शासकों ने प्रचलित कराया था, तथापि कुषाण शासकों में किदफिसेस ने सर्वप्रथम सोके के, सॉरी, सोने के सिक्के जारी किए थे। अतः विकल्प बी सही उत्तर है। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने भारत में स्वर्ण सिक्कों को प्रचलन नियमित उपयोग के लिए किया था? तो किसने? तो इसका उत्तर है ए, वीम कैडफिसेज ने। कुषाण वंशीय वीम कैडफिसेज, जो कि कनिष्क प्रथम का पिता भी था, ने भारत में स्वर्ण सिक्कों का प्रचलन नियमित उपयोग के लिए किया था। उसकी पहचान भारत में सर्वप्रथम स्वर्ण मुद्राओं को चलाने वाले शासक के रूप में भी मिलता है, जबकि कुजुल कैडफिसेज ने तांबे के सिक्के, सॉरी, सिक्के प्रचलित कराए थे। अब अगला प्रश्न है, यौधेय सिक्कों पर किस देवता का अंकन मिलता है? तो किस देवता का? तो इसका उत्तर है डी, कार्तिकेय का। यौधेय का प्रमाण पुराण, अष्टाध्यायी तथा बृहत संहिता इत्यादि ग्रंथों से प्राप्त होता है। इसका साम्राज्य दक्षिण पूर्व पंजाब तथा राजस्थान के बीच था। इनके सिक्कों पर कार्तिकेय का अंकन मिलता है, अतः विकल्प डी सही उत्तर है। अब अगला प्रश्न है, कुषाण शासक कनिष्क के राज्याभिषेक किस सन में हुआ था? अर्थात कब हुआ था? तो अठहत्तर ईस्वी में। कब हुआ था? अठहत्तर ईस्वी अर्थात 78 एडी में। कनिष्क के राज्याभिषेक की तिथि विवादास्पद है। इस समस्या पर विचार करने के लिए 1913 तथा 1960 ईस्वी में लंदन में दो अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किए गए। द्वितीय सम्मेलन में आम सहमति 78 ईस्वी के पक्ष में ही बनी थी। इस समय से शक संवत का प्रारंभ माना गया है। अब अगला प्रश्न है, शक संवत कब प्रारंभ किया गया था? तो इसका उत्तर है बी अर्थात 78 ईस्वी में। जैन ग्रंथों के अनुसार विक्रमादित्य के उत्तराधिकारी को 135 विक्रम संवत में शकों ने पराजित कर इसके उपलक्ष्य में शक संवत चलाया था। इस प्रकार इसकी प्रारंभिक तिथि 135 से संतावन अर्थात 78 ईस्वी आती है। अधिकांश इतिहासकारों ने कुषाण शासक कनिष्क को इसका प्रवर्तक माना है। अब अगला प्रश्न है, विक्रम एवं शक संवतों में कितना अंतर है? कितना अंतर है? तो इसका उत्तर 135 वर्ष।
वर्तमान में तिथि एवं वर्ष के लिए ग्रेगोरियन कैलेंडर का प्रयोग किया जाता है, जो कि विश्वव्यापी है, अर्थात पूरे विश्व में फैला हुआ है। वर्तमान कैलेंडर में संतावन जोड़ देने पर विक्रम संवत तथा अठहत्तर घटा देने पर शक संवत प्राप्त होता है, अर्थात 2017 विक्रम संवत 2017 प्लस संतावन अर्थात 2074 होगा, जबकि शक संवत निकालना हो तो 2017 में 78 घटा देंगे तो उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी होगा। अतः विक्रम संवत और शक संवत में अंतर दो हज़ार चौहत्तर माइनस उन्नीस सौ उनचालीस अर्थात 135 वर्ष है। अतः विकल्प सी सही उत्तर है। अब अगला प्रश्न है, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का एक चैत्र ग्रेगोरियन कैलेंडर पर आधारित तीन सौ पैंसठ दिन के सामान्य वर्ष की निम्नलिखित तिथियों में से किस एक के तदनुसार है? तो किस एक के? तो इसका उत्तर है ऑप्शन ए अर्थात 22 मार्च अथवा 21 मार्च। चैत्र भारतीय राष्ट्रीय पंचांग का प्रथम माह होता है। राष्ट्रीय कैलेंडर की तिथियां ग्रेगोरियन कैलेंडर की तिथियों से अस्थायी रूप से मिलती जुलती है। सामान्यतः एक चैत 22 मार्च को होता है और लीप वर्ष में 21 मार्च को। अगला प्रश्न है, विक्रम संवत कब से प्रारंभ होता? तो इसका उत्तर है विक्रम संवत संतावन ईस्वी पूर्व से प्रारंभ होता है। विक्रम संवत के दो अन्य नाम भी मिलते हैं, एक है कृत संवत और दूसरा मालव संवत। जैन साहित्य में महावीर के निर्वाण तथा विक्रम संवत के बीच 470 वर्षों का अंतर पाया जाता है। महावीर के निर्वाण तिथि 527 ईस्वी पूर्व मानी जाती है। तदनुसार विक्रम संवत के प्रारंभ की तिथि 527 माइनस 470 ईस्वी अर्थात संतावन ईस्वी पूर्व निर्धारित होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्ष दिसंबर 2009 में शक संवत का वर्ष होगा? तो इसका उत्तर है 1931। तो कैसे हुआ? तो जब हम लोग 2009 में 78 हटा देंगे तो क्या होगा? 1931 प्राप्त होगा, जो कि आपको यहाँ नीचे बतलाया गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक कनिष्क के दरबार से संबंध नहीं था? तो कौन नहीं था? तो इसका उत्तर ऑप्शन डी अर्थात पतंजलि। अश्वघोष, नागार्जुन, अश्व तथा चरक ये चारों ही कनिष्क के दरबार से संबंधित थे, जबकि पतंजलि कनिष्क के दरबार से संबंधित नहीं थे। पतंजलि ने पाणिनि की अष्टाध्यायी पर महाभाष्य की रचना की थी। महर्षि पतंजलि शुंगकालीन विद्वान थे तथा इन्होंने ऐसे लोगों को शिष्य बनाया था जो बिना किसी अध्ययन के ही संस्कृत बोल लेते थे। अतः विकल्प डी सही उत्तर है। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन कनिष्क प्रथम के दरबार में नहीं गया था? तो कौन नहीं गया था? तो इसका उत्तर है डी विशाख दत्त जो है कनिष्क प्रथम के दरबार में नहीं गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नगरों में से किसका उल्लेख कनिष्क के रबतक अभिलेख में नहीं है? तो किसका उल्लेख? श्रावस्ती का उल्लेख कनिष्क के रबतक अभिलेख में नहीं है। अगला प्रश्न है, किस चीनी जनरल ने कनिष्क को हराया था? तो इसका उत्तर है पान चाऊ ने कनिष्क को हराया था। चीनी स्रोतों के अनुसार तिहत्तर ईस्वी से चौरानवे ईस्वी के बीच चीन का प्रसिद्ध सेनापति पान चाऊ अपने हान वंशी नरेश के आदेशों पर चीनी तुर्किस्तान की विजय के लिए प्रस्तुत हुआ। चीनी इतिहासकार युद्ध का कारण यह बताते हैं कि कनिष्क ने चीनी सेनापति के पास अपना एक दूत भेजकर हान राजकुमारी से विवाह की मांग की थी। पान चाऊ ने प्रस्ताव ठुकरा दिया। फलतः रुष्ट कनिष्क ने उसके राज पर चढ़ाई कर दी, परंतु कनिष्क असफल रहा था। अब अगला प्रश्न है, निम्न में से किस वंश के साम्राज्य की सीमाएँ भारत के बाहर तक फैली थी? तो इसका उत्तर है सी, कुषाण वंश का। कुषाण वंश के साम्राज्य की सीमाएँ भारतीय उपमहाद्वीप से बाहर तक फैली थी। कुषाण वंश का महान शासक कनिष्क था, जिसकी सीमाएँ उत्तर में चीन के तुरफान एवं कश्मीर से लेकर दक्षिण में विंध्य पर्वत तक था तथा पश्चिम में उत्तरी अफगानिस्तान से लेकर पूर्व में पूर्वी उत्तर प्रदेश एवं बिहार तक विस्तृत थी। अतः विकल्प सी सही उत्तर है। अब अगला प्रश्न है, अफगानिस्तान का बामियान प्रसिद्ध था किस लिए? तो इसका उत्तर है बुद्ध प्रतिमा के लिए। अफगानिस्तान का बामियान पहाड़ियों को काटकर बनाई गई बुद्ध प्रतिमाओं के लिए प्रसिद्ध था, लेकिन अफगानिस्तान में तालिबान शासक ने इन बुद्ध प्रतिमाओं को नष्ट करवा दिया। अब अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मूर्ति कला में सदैव हरित स्तरीय चट्टान अर्थात शिष्ट का प्रयोग माध्यम के रूप में होता था? तो इसका उत्तर है गंधार मूर्ति कला का। गंधार कला में सदैव हरित स्तरीय या फिर शिष्ट चट्टान का प्रयोग ही मूर्तियां बनाने के लिए किया जाता था। यद्यपि मथुरा कला में भी इसी के अनुसरण पर शिष्ट का प्रयोग किया गया था। अब अगला प्रश्न है, प्राचीन काल के भारत पर आक्रमणों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही कालानुक्रम है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन ए यूनानी, शक, उसके बाद फिर कुषाण। भारत में बाह्य आक्रामक सॉरी आक्रामकों के कालों का सही कालानुक्रम निम्न प्रकार से है, अर्थात सबसे पहले यूनानी आए, उसके बाद शक और फिर लास्ट में कुषाण। तो यह था आज के चैप्टर का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नए चैप्टर के साथ। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।